मैं इस जख्म को इस अलाके में अपना स्वागत मानता हूँ इस जगह को अपना बनाने के लिए मुझे स्कार फेस को हराना होगा सबसे पहले तो मुझे इस जंगल को समझना पड़ेगा जो जितना मैंने सोचा था उससे कहीं मुश्किल है मुझे एक तम खामोश रहना पड़ेगा मुझे एक तम खामोश रहना पड़ेगा और करीब पहुँचना होगा कमाल है ये लंगूर है मुझे इन जानवरों से नफरत है ये वाकई जंगल का सेक्योरिटी अलार्म है कोई भी शिकारी दिखा नहीं कि ये चिलाने लगते हैं और मुझे तो इन्होंने डेड़ किलोमीटर दूर से ही देख लिया इन्हें समझ नहीं आ रहा कि मैं हूँ कौन जब तक मैं यहां से चला नहीं जाओंगा इनकी चीक्स चलाहट बंद नहीं होगी इस लंगूर को यहां फैंग कहा जाता है और इसकी वज़ा भी है ये गैंग का मुखिया है तुझे अंदाजा भी है कि मैं तेरे कितने भाई भतीजों को खा चुका हूँ ये छोटे-छोटे बंदर बड़े ही शरालती है जब कि मैं इनका शिकार भी नहीं करता आज के दिन भी कुछ धंका खाने को नहीं मिला ये हिरन इतने नस्दीख है कि लगता है मैं इने पकड़ ही लूँगा मुझे इन बंदरों से छिपने का कोई तरीका ढूनना होगा लेकिन ये आसान नहीं है मेरी खाल इतनी अजीब है कि मेरे लिए यहां खास तोर पर अब शिकार करना एक बड़ी चुनोती बन जाता है क्योंकि कबीनी में सूखे का मौसम चल रहा है पेडों की पत्तियां जड़ चुकी है और जंगल को सूरज ने सुखा दिया है तो मैं सबको अलग ही नजर आ जाता मेरे शरीर पर भी धब्बे हैं सभी तेंदूओं की तरहां लेकिन मेरी बाकी फर्क काली है यहां के ज्यादा तर तेंदूए मेरे जैसे नहीं दिखते इसके पीछे एक बजा है मेरी बात समझ में आई वो गायब से हो जाते हैं यह है क्लियोव शायद यह इन परिशान करने वाले लंगूरों में से किसी को पकड़ सके लेकिन इसे देर हो जाती है देर हो जाते है इसा तो नहीं हो सकता कि ये पेड से नीचे गिर जाए ये जगा कबजा किये जाने के लायक है इसकी एक और वजा है क्लियो इस जगा को अपना बनाने के लिए मुझे दो चीजों की सरूरत है इलाका और वंशज क्लियो भरोसे से भरी है ये ताकतवर है और खुबसूरत भी तो मैं इसके करीब पहुँचने की कोशिश करता हूँ इस काम के लिए टाइमिंग एकदम सही है इसके जजबात को ठेस लगी है ऐसे में इसे धाडस बंधा कर बात बन सकती है तो मुझे मौके का फाइदा उठाना चाहिए लेकिन लगता है आज ये मूड में नहीं है क्लियो इस इलाखे में मौझूद सबसे ज़्यादा दबदबे वाली मादा तेंद हुआ है और इसी लिए ये इसके साथ है स्कार्फेस के साथ ओ, इन दोनों की तो दाल भी गलती लग रही है ये दोनों एक ही पेड़ पर है कुछ समझे आप और मैं यहाँ नीचे इन जोकरों के बीच हूँ क्लियू स्कार्फेस के बच्चों की परबरिश कर रही है ये जानती है कि जिस तेंदूए का पूरे इलाके पर राज हो उसके साथ मिलन करने से बच्चों के जिन्दा रहने की गुंजाईश बढ़ जाती है और फिलहाल इस बात को लेकर कोई शक नहीं कि यहाँ का राजा कौन है स्कार्फेस हमें रोज ये याद दिलाता रहता है कि ये सामराज्य उसका है अगर मुझे कबीनी जंगल को अपना बनाना है तो मुझे इस से ज्यादा स्मार्ट होना होगा चुनोतियों के बावजूद मुझे कोई रास्ता निकालना होगा लेकिन यहाँ स्कार्फेस के अलावा भी बहुत सी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा भारत के कबीनी फॉरस्ट में एक चीज और है जो मुझे जैसे ब्लाक पैंथर का यहाँ रहना मुश्किल बनाती है वो है यहाँ की तेज गर्मी और उपर वाले ने मुझे काले रंग की खाल दी है इसे लिए मुझे बाकी तेंदूओं के मुकाबले ज्यादा गर्मी लगती है और ये एक बड़ी मुश्किल है लेकिन फिर मुझे एक ऐसी जगह मिली जहां कुछ राहत हासिल हुई ये हैं बैक वाटर्स जो जंगल में काफी अंदर छेपे हुए हैं और ये बात भी कबीनी को इतना खास बनाती है इस जगह पर पूरे साल पानी रहता है सूखे के दौरान भी दूर दूर से जानवर यहां पानी पीने आते हैं लेकिन एक मुश्किल भी है मैं एक लोता ही ऐसा नहीं हूँ जो खुद को ठंडा करने यहां आया हूँ यह है खाल यह एक जवान टाइगर है इसका साइज मुझसे तीन गुना है और यह मुझे मार सकता है खाल का वजन करीब 226 किलो होगा लेकिन मैं इस जीज को अपने फाइदे के लिए इस्तिमाल कर सकता हूँ मेरे पास बचाव का एक ऐसा रास्ता है जिसका इस्तिमाल वो नहीं कर सकता टाइगर बहुत भारी होते है इसी लिए ये जगा पेड़ों पर चढ़ने वाली मेरे जैसी किसी कैट के लिए जन्नत है ये इलाका है जादूई पेड़ों वाला यहां बागों से बचाव मिलता है ये है किस्मेट इसकी रानी ये शांदार खुबसूरत और जानलेवा है मुझे इससे डर लगता है लेकिन मैं इसकी तारीव भी करता हूँ यहां दबदबा रखने वाले नर बाग नहीं है तो यहां इसी का राज चलता है ये यहां अपने तीन बच्चों की परवरिश कर रही है और फिर ये इलाका इसका हो जाएगा तब इसे दुश्मनों का डर नहीं रहेगा खाल किजमिट के आगे कहीं नहीं थैरता लेकिन ये इसके बच्चों के लिए खत्रा है ये जानता है कि अगर इसने इसके बच्चों को मार दिया तो ये फिर मिलन के लिए तयार हो जाएगी और शायद इसी के साथ मिलन कर ले मुझे ये बात कुछ जमती नहीं लेकिन हम बिग क्याट्स को कुदरत ने ऐसा ही बनाया है किजमिट चाहती है कि खाल उससे ज्यादा से ज्यादा दूर रहे और इससे मेरे लिए भी एग ताइगर का खतरा कम हो जाएगा ये सच है कि ये जंगल मुश्किलों से भरा है बेशक यहाँ उपर मैं सुरक्षित रह पाऊंगा लेकिन किसी पैंथर को पेट भी तो भरना होता है मुझे ये जानना होगा कि जिस जंगल में बाग घूमते हो वहाँ शिकार कैसे किया जाए तब ही मैं स्कार फेस से उसका सामराज चीनने के लिए उसे चुनोती दे पाऊंगा माहौल में तनाव है और वो मुझे भी महसूस हो रहा है स्कार फेस शिकार करने निकला है खलनायकों को भी पेट तो भरना होता ही है चीतल हिरन ने इसे नहीं देखा है लेकिन मा को खत्रे का एहसास हो जाता है उसे पता है कि इन दोनों के लिए बचना तब ही मुम्किन होगा जब वो खुद भाग जाए और इसका बच्चा छिप जाए लेकिन ये तरकीब मैं पहले भी देख चुका हूँ और स्कार फेस भी देखिए वो इस तरहां से शिकार करता है इसकी तारीफ करनी पड़ेगी स्कार फेस एक माहिर शिकारी है और शायद इसकी इसी खूबी ने क्लियो का दिल जीता है इसके बच्चे अब बड़े हो चुके हैं तो अब ये फिर से मिलन करेगी लेकिन मुझे तो अभी काफी कुछ करना है अपनी काली खाल की वज़ा से मुझे कभी नी और ख्लियो दोनों का दिल जीतने के लिए और मेहनत करनी पड़ेगी सकार फेस को पूरा यकीन है कि वो यहां का बॉस है और इससे भी बुरी बात ये कि क्लियो खुद उसके पास जाती है इतना ही नहीं वो खुद को पेश भी करती है इनकी आवाजे सुनकर तो दिल बैठ सा रहा है लेकिन रोमैंस सिर्फ हम तेन तूओं के दिमाग पर ही छाया हुआ नहीं है सभी नर मिलन का अधिकार पाने के लिए आपस में लड़ते हैं और इनमें सबसे खुबसूरत दिखने वाले नर भी शामिल है ऐसा लगता है कि मोर अपना इलाका पाने के लिए आपस में लड़ रही है ताकि वो अपने खुबसूरत पंकों का प्रदर्शन कर सके क्योंकि ऐसे पंक तो सिर्फ इन ही के पास होते हैं लेकिन इसकी बदकिस्मती है कि मोरनी ऐसे पंक न जाने कितनी बार देख चुपी है उसने ये सब भी देखा हुआ है बेशक इसकी दिल्चस्पी इस नर में ना हो लेकिन मेरी है धद तेरे की इन लंगूरों ने फिर मेरा खेल खराब कर दिया मुझे सबसे पहले खुद को छिपाने का कोई तरीका ढूणना होगा लेकिन शायद हालात बदलने वाले हैं मुझे ऐसा एहसास हो रहा है पिछले चार महीने से ये जंगल तेज धूप में तपता रहा है ये एकदम खुशक और बंजर हो गया है लेकिन जल्दी ही सब कुछ बदल जाएगा क्योंकि मौनसून आप पहुचा है ये नया मौसम अपने साथ बहतों के लिए नई जंदगी लाता है और मौके भी मैंने इस जगा को इतना हरा भरा कभी नहीं देखा लेकिन मैंने बारिश के इस मौसम में एक और चीज भी देखी है ये हैं बादल और इतनी सारी पत्तियां जिन से छाया मिलती है ये हर कहीं है और इनके कारण दिन में भी अंधेरा सा रहता है इस तरह मैं खुद को यहां छिपा सकता हूँ और मुझे खुद को फॉरण छिपाना भी होगा सामने किसमिट मौजूद है और मैं इस वक्त जमीन पर हूँ अगर इसने मुझे देख लिया तो खेल खत्म तो मैं खुद को छिपाई रखता हूँ और ये मेरे एकदम करीब से आगे बढ़ जाती है लगता है मैंने कबीनी को समझने का तरीका ढून लिया है लेकिन एक और जानवर है जिससे ये जंगल सहमा रहता है और खुद को छिपा कर मैं इसे धूखा नहीं दे सकता अगर इसकी आवाज सुनाई दे तो मेरी तरहां भागने में ही भलाई है यहां की सुबाहें बहुत ही खुबसूरत होती है हर चीज धुन्द की चादर में लिपते होती है लेकिन इन हालात का फाइदा उठाने वाला यहां सिर्फ मैं ही नहीं हूँ यह अलार्ण कॉल्स मुझे लेकर नहीं दी जा रही यह इन डोल्स के लिए है जिनसे मैं भी डरता हूँ यह हैं कबीनी के जंगली कुत्ते इनसे पूरा जंगल डरता है मैं इसे एक या दो का सामना तो कर सकता हूँ लेकिन इनका जुन्ड जानलेवा होता है इनसे तो बाग भी डरते हैं गानी जाडियां भी मुझे इन जानवरों से नहीं बचा सकती इनकी नाग भी बहुत ही घज़त की होती है और इनकी तादाद फिलहाल बीस है यानि बीस नाग तो एक ही रास्ता है पेड़ पर चड़ जाना तू नहीं चड़ पाएगा इससे आगे इसका पहुँचना नामम्किन है डोल्स को गुदरत ने पेड़ों पर चड़ने की खुबी नहीं दी उनके पास इसकाम के लिए ना तो ना खून होते हैं और ना ही मसल्स ये जानते हैं कि ये अपना वक्त बरबाग कर रहे हैं लेकिन आप ये कहां जा रहे हैं ओ इनका जुन तो बैक वाटर्स की तरफ जा रहा है वहां इन्हें जो मिलेगा उसे अपना शिकार बना लेंगे किसी वाइल्ड बोर को पकड़ना आसान नहीं इनके दाथ किसी डोल का पेट भाड़ सकते हैं और तब ही जैसे बड़े बड़े ये हाती भी इन्हें भगाने के लिए आप पहुंचते हैं अगर किस्मट हमारी रानी है तो हाती हमारे लिए देवता जैसे हैं ये आपस में मिलने जुलने और साथियों को ढूनने के लिए बैक वाटर्स पर इकठे हो जाते हैं कबीनी में एक हाती ऐसा है जिसे हर कोई सम्मान देता है इसका नाम है बोगेश्वरा और कहते हैं कि एशिया में इसके दाथ सबसे लंबे है यहां भी हातीयों का शिकार वैसे ही किया जाता है जैसे कई दूसरी जगाहों पर यह पूरा पूरा दिन कबीनी के घास के विशाल मैदानों में चरते रहते हैं शायद यह शाकाहारी जीव होंगे तू नहीं चड़ पाएगा इसके दांत बेशत बड़े हैं लेकिन डोल्स सिर्फ जुन्ड से ही डरते हैं भला यह इतने बड़े जीव को क्यों खिजा रहे हैं इसकी वज़ा इलाका है या फिर यह इन्हें शिकार समझते हैं कौन जाने डोल्स सिर्फ फिरे होते हैं खेर जो भी हो लगता है बाकी जुन्ड के हाथ खजाना लग गया है डोल्स बाकई बहुत परिशान करने वाले शिकारी हैं हम तेंदुए हाथियों के साथ नहीं उलशते हम तो इनके साथ मिल जुलकर ही रहते हैं कोई नौसेखिया ही इन विशाल जीवों से भिड़ने की कोशिश करेगा लेकिन अगर बात खुसेल और कम उम्र बाग की हो तो मसला कुछ और है क्या खाल वही करने वाला है जो मैं सोच रहा हूँ इसमें कोई शक नहीं कि उसमें हिम्मत है हाथी के इस बच्चे का वजन लब्बे केलोग्राम है तो ये भरपेट खुराक साबित होगा ये इतना बड़ा है कि बच्चे को मार सके बस इसे सही पल की तलाश है तो भला कोई टाइगर दस टन वजनी किसी हाथी के करीब तक छुप कर कैसे पहुँचेगा ओ समझ गया ये क्या करने वाला है और ये भी समझ गये है खाल दिन में सपने देख रहा है इस बाग को नहीं मालूम कि बच्ची की हिफाज़त सर्फ मा नहीं करती पूरा जुन्ड करता है हाथीयों के हक में उनका साइज, उनका दिमाग और उनकी संख्या है इन्हें कोई नहीं चूसरता और शायद शेरों से इनकी पुरानी रंजिश भी है खाल वो ये बात भूलने वाले नहीं है माहौल में फिर से बदलावा रहा है मौनसून का मौसम खत्म हो रहा है इस से पहले की कबीनी का जंगल सूख जाए हर कोई मौजूदा वक्त का भरपूर फाइदा उठाने की कोशिश में है एक बार फिर मेरे लिए शिकार करना मुश्किल हो गया है मुझे सूख चुके जंगल में खुद को छिपाने की कोशिश करनी होती है लेकिन बारिश के मौसम में मैंने जिन्दगी से कुछ सीखा है मैं च्छाया में छिप सकता हूँ तो सूखे के मौसम में भी मैं अंधेरा ढूंड सकता हूँ अब ये मेरी दुनिया है अब मेरे पास एक रणनीती है सबसे पहली बात मुझे इन खुराफाती लंगूरों की नज़र से बच कर रहना होगा ये पूरे जंगल में ये बात पहला देते हैं कि मैं शिकार पर निकला हूँ पर मैं अब अपनी साथ ही छाया का इस्तिमाल कर सकता हूँ अभी तक सब कुछ ठीक ठाक रहा है कोई अलार्म कॉल नहीं आई है मुझे बस थोड़ा सा करीब और पहुचना है एक बार रेंज में पहुच जाओ उसके बाद ये बंदर जितना चाहें चीखते चलाते रहें रोशनी जितनी चमकदार होगी अंधेरा उतना घना होगा बादल पेड़ सूरज छाया सारी एहमियत टाइमिंग की है अब हमला करना होगा हर शिकार के साथ में ज्यादा ताकतवर ज्यादा विश्वास से भरपूर होता जा रहा जल्द ही सकार फेस मेरे सामने होगा और इस इलाके पर राज करने के लिए मैं उससे भिड़ोगा लगता है क्लियो ने शिकार किया है और शिकार काफी बड़ा है इसके बच्चे बड़े हो चुके हैं तो शायद ये आखरी बार अपने परिवार के लिए शिकार कर रही है लेकिन ये घबराई हुई है इसके बच्चे छिपे क्यों हुए हैं? ओ तो ये इसकी बज़ा है खाल अगर उसने इसके यहां होने का पता लगा लिया तो वो इसे और इसके बच्चों को मार देगा तो इसे जटपट बच्चों को यहां से निकालना होगा खाल हिरन को खाता है तो खाता रहे लेकिन तब ही हाथ ही यहां पहुंच जाते हैं कहावत है न, दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त होता है खालने कभी इनके एक सदस्य को धमकाया था और ये इस बात को भूले नहीं है पता नहीं क्लियो को ये मालूम भी है कि नहीं कि इस पूरे वक्त मेरा दिल सिर्फ इसी को चाहता रहा है कभीनी में सुभा का समय है और मैं एक्शन के लिए तयार हूँ ये सामराज्य क्लियो के इर्दगिर्द ही घुमता है ये अपने इलाके की निशानदे ही करती रही है यहां इसकी गंध बिखरी हुई है जो बताती है कि ये कोई साथ ही ढून रही है सकारफे समेट कोई दूसरा तेंदुआ भी ये बात जानता होगा पर क्लियो है कहां? ओ, ये रही क्या ये सकारफेस के साथ ही रहने वाली है या फिर मुझे चुनेगी? ये तो सकारफेस की आवाज है आज मेरी किस्मत का फैसला हो जाने दो नतीजा चाहिए जो भी हो अब जो होगा देखा जाएगा और अब ये जंगल मेरा होने वाला है सकारफेस तू तो डर कर पेड़ पर चड़ गया अब ये जाएगा सौरी सकारफेस अब तु मेरे अलाखे में है और क्लियो अब तेरी मेरी जोडी इस जंगल पर राज करेगी अब जंगल की शकल बद जाएगी अब ये जंगल मेरा है या यूं कहिए कि हमारा जंगल इसका भी है इनका भी और तुम्हारा भी समझ रहे हो ना कभी हम सब कहें